स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं जो ये E C S Malta T ten का तेरहवां मैच गोजो जल्मी वर्सेस मसीदा वॉरियर्स की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच नौ नवंबर दोपहर एक बजे से Marsa sports club Marsa Malta में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी टेन का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहता है। यहाँ का जो एवरेज स्कोर रहा है वो आप लोग यहाँ पे हंड्रेड से लेके हंड्रेड टेन तक यहाँ पे मान के चल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो स्पिनर से ज़्यादा थोड़े से पेसर्स को मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। तो ओवरऑल बैटिंग के लिए अच्छा ये विकेट रहता है और यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं पहले गोजो जल्मी की टीम के बारे में। तो हम लोग यहाँ पे पहले गोजो जल्मी की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे। तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें जीशान खान की। राइटी बैटर है, काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी हैं। अड़तालीस टी टेन के मैच अभी तक खेल चुके हैं जिसमें नौ सौ तेईस रन हैं, तीस का एवरेज है। ओवरऑल काफ़ी अच्छे प्लेयर है, ओपनिंग करते हैं और काफ़ी बेहतरीन हिटिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। महबूब अली काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, righty batter, right arm fast bowling डालते हैं। इनका देखोगे तैंतीस मैच में सात सौ साठ रन हैं, अट्ठाईस का एवरेज है, तैंतीस मैच में छप्पन ओवर बीस विकेट। तो ओवरऑल यहाँ पे बॉलिंग भी अच्छी खासी कराई है और ओपनिंग भी करते हैं, तो ये कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं और सब ज़्यादा लोगों के मतलब सबसे ज़्यादा लोगों के आपको कैप्टन यही देखने को मिलेंगे। इनके अलावा यहाँ पे दोस्तों इजाज अहमद हैं, विकेट कीपर बल्लेबाज है, उतने अच्छे नहीं है, राइटी बैटर है, उन्नीस मैच में इकहत्तर रन सिर्फ आठ का एवरेज, तो इनको आप लोग एक आध जी एल की टीम में रोटेट कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग में मैं नहीं बोलूंगा। वरुण प्रसाद की दोस्तों बात करें, lefty batter, left arm medium fast bowling डालते हैं। इनका देखोगे छप्पन मैच में एक हज़ार से ज़्यादा रन हैं, अट्ठाईस का एवरेज है, छप्पन ओवर की बॉलिंग, पच्चीस विकेट। तो बॉलिंग यहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी कम कराई है, बॉलिंग पार्ट टाइम ही कराते हैं, पर बैटिंग से ओवरऑल यहाँ पे अच्छा स्टार है, अट्ठाईस का एवरेज और बॉलिंग भी करा सकते हैं, तो ये भी एक अच्छे ऑप्शन है। वक्र अहमद का देखोगे righty batter, right arm fast bowling डालते हैं, इनका भी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे स्टार्स है, तीस मैच में चार सौ छियालीस रन, इक्कीस का एवरेज, चौवन ओवर तेईस विकेट, काफ़ी अच्छा स्टार्ट है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। Fazil Rahman righty batter, right arm medium bowling डालते हैं, छत्तीस मैच में एक सौ बासठ रन, तेरह का एवरेज, सत्तावन ओवर पंद्रह विकेट। तो इनका अगर आप देखोगे तो बैटिंग से उतना अच्छा नहीं है, हालांकि हिटिंग काफ़ी अच्छी करते हैं। तो ये तेरह के एवरेज उन्होंने रन्स बनाए हैं और यहाँ पे छत्तीस मैच में सत्तावन ओवर यानी कि लगभग अच्छी खासी बॉलिंग भी कराई है, ये भी इंपॉर्टेंट है। विक्रम अरोरा का देखोगे सैंतीस मैच में पाँच सौ चौवन रन, इक्कीस का एवरेज, इक्कीस ओवर नौ विकेट। तो ओवरऑल देखोगे ये भी ठीक ठाक है, पर इनका मैं बैटिंग ऑर्डर देखूंगा, अगर ये टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे तो उस केस में हम लोग इनको लेके जा सकते हैं। अगर ये फिर अगर ये नीचे बैटिंग करते हैं तो फिर मैं शायद इनको लेके नहीं जाऊंगा, क्योंकि बॉलिंग भी काफ़ी कम कराई और बैटिंग भी नीचे आएगी, तो फिर इनको लेना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। इनके अलावा यहाँ पे वसीम अब्बास इंपॉर्टेंट है, दो ओवर देते हैं और विकेट टेकर है। सत्तावन मैच में पचपन विकेट अभी तक टी टेन में ले चुके हैं, इंपॉर्टेंट है। वक्र महमूद का देखोगे सत्ताईस मैच में तेरह के एवरेज से एक सौ उन्नीस रन बनाए हैं, सत्ताईस मैच में इकतीस ओवर इक्कीस विकेट। तो बॉलिंग थोड़ी सी कम कराई पर विकेट इन्होंने ठीक ठाक निकाले हैं, तो आप लोग पिक करना चाहो इनको भी कर सकते हो। अजीज एंटोनी तीस मैच में छत्तीस ओवर छब्बीस विकेट, तो इनका भी ओवरऑल ठीक ठाक है, बॉलिंग यहाँ पे इन्होंने भी थोड़ी सी कम कराई है। सवाब खान का देखोगे अठारह मैच में सिर्फ पंद्रह ओवर पंद्रह विकेट। तो सवाब खान दोस्तों एक विकेट टेकिंग बॉलर है, हालांकि इनके भी ओवर यहाँ पे कट जाते हैं। आप देख सकते हो अठारह मैच में सिर्फ पंद्रह ओवर की बॉलिंग है, तो बॉलिंग इन्होंने भी कम कराई है पर विकेट काफ़ी अच्छे निकाले हैं। अठारह मैच में पंद्रह विकेट है, तो ओवरऑल इनका भी अच्छा स्टार्ट है। तो मेरे हिसाब से यही प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो इनके बेंच पर प्लेयर बैठे हुए हैं उनका भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। वैसे इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्ट्स मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, अगर आप लोग फिर भी देखना चाहो तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, तो यहाँ पे आप ले सकते हो। बाकी इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्ट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं मसीदा वॉरियर्स की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना। रॉकी दानिश विकेट कीपर बल्लेबाज है, ओपनिंग करते हुए देखेंगे काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है। तैंतालीस मैच में नौ सौ उनहत्तर इनके रन हैं, सत्ताईस का एवरेज है। ओपनिंग भी करेंगे, विकेट कीपिंग भी करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिजिल जॉय का देखोगे lefty batter, right arm fast bowling डालते हैं, सैंतालीस मैच में दो सौ अट्ठावन रन, दस का एवरेज, सैंतालीस मैच में सतासी ओवर तैंतालीस विकेट। ओवरऑल काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये भी ओपनिंग करते हैं और बॉलिंग भी लगभग दो ओवर डालते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा यहाँ पे सजीत सुकुमारान है, ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छे। यहाँ पे इनका देखोगे चौंतीस मैच में चार सौ सत्रह रन, सोलह का एवरेज प्लस चौंतीस मैच में उनचास ओवर तेईस विकेट। तो टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी देंगे प्लस आपको दो ओवर भी देंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दिव्येश कुमार का देखोगे तीस मैच में चार सौ रन है, सत्रह का एवरेज है, दस ओवर तीन विकेट। तो इनको फर्स्ट बैटिंग में हम लोग ट्राई कर सकते हैं। सेकंड बैटिंग में ये थोड़ा सा नीचे आएंगे क्योंकि टू डाउन टू से थ्री डाउन के आसपास ये बैटिंग करते हैं, तो फर्स्ट बैटिंग में ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि अच्छी खासी ये भी हिटिंग करते हैं।
पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं, तो इनको आप लोग फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो। सेकंड बैटिंग में हम लोग इनको छोड़कर भी चल सकते हैं। गोकुल कृष्णा का देखोगे ओवरऑल इन्होंने एक सौ बाईस मैच अपने करियर्स में खेले, पंद्रह सौ पैंतीस रन से सत्रह का एवरेज है, उनसठ विकेट है। तो ओवरऑल जो आप अगर आप इनका देखोगे तो अच्छा स्टार्ट रहा है। हालांकि टी टेन में ये पहली बार खेलेंगे तो इनको आप लोग जी एल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना। अजिन सोमन का देखोगे छब्बीस मैच में दो सौ पंद्रह रन, बारह का एवरेज, सैंतालीस ओवर अठारह विकेट। तो छब्बीस मैच में सैंतालीस ओवर लगभग ठीक ठाक यहाँ पे बॉलिंग कराई है और बारह के एवरेज से रन भी बनाए हैं। ये भी अपनी टीम के इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर हैं, तो इनको भी आप लोग लेके चल सकते हो। जिबिन सेबस्टिन का देखोगे ग्यारह मैच में अट्ठाईस रन, सात का एवरेज, एक ओवर जीरो विकेट। तो इनका कुछ खास है नहीं, यहाँ पे इनको नहीं लेना है। बाकी यहाँ पे विपिन मोहन का देखोगे बीस मैच में सतहत्तर रन, दस ओवर सात विकेट। तो इनको भी यहाँ पे मैं स्मॉल लीग में नहीं लूँगा, जी एल में ही ट्राई करना। शरीफ मोहम्मद का भी यहाँ पे ग्यारह मैच में बाईस रन, सोलह ओवर पाँच विकेट। तो इनको आप लोग एक आध जी एल की टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक ठाक बॉलिंग कराइए, बैटिंग से उम्मीद करना मत, तो एक आध जी एल में ही ट्राई कर सकते हो, बाकी स्मॉल लीग में मैं नहीं लूंगा। Tom Thomas right arm fast bowling डालते हैं, चौंतीस मैच में तैंतालीस ओवर की बॉलिंग, इक्कीस विकेट। इनका लगभग ठीक ठाक है, आप लोग स्मॉल लीग में ले सकते हो। इनके अलावा रॉय हैं, चौबीस मैच में इकतालीस ओवर की बॉलिंग इन्होंने भी कराई है, इक्कीस विकेट है। तो इन्होंने विकेट अच्छे खासे निकाले, हालांकि ओवर इनके भी यहाँ पे लगभग ठीक ठाक फिर भी कराई है, थोड़े बहुत कटे गए हैं, पर चौबीस मैच में इकतालीस ओवर कोई ख़राब नहीं है, तो इनको भी आप लोग पिक करके चल सकते हो। बाकी यहाँ पे दोस्तों जो इनके बेंच पर बैठे हुए हैं इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्स आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया जाएगा, तो टेलीग्राम से आप लोग जरूर जुड़ जाना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है, पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में आर दिनेश को पिक किया है क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है, ओपनिंग करते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर है। बाकी ये दोनों उतने अच्छे हैं नहीं, मैं यहाँ पे नहीं लूँगा। अब यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों जैद खान मस्ट पिक रहेंगे, ओपनिंग करते हैं, काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी हैं। दिव्येश कुमार को मैं फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करूँगा, सेकंड बैटिंग में मैं इनको छोड़कर भी जा सकता हूँ, फिलहाल के लिए मैंने इनको भी लिया है। बाकी यहाँ पे ए अफरीदी का दोस्तों उतना कुछ खास है नहीं, सॉरी दोस्तों अरमान अफरीदी टी टेन में पहली बार खेलेंगे, टी ट्वेंटी में एक मैच खेला जिसमें इनके दो विकेट है, तो इनको भी मैं फिलहाल पिक नहीं कर रहा हूँ। जनता ने काफ़ी लोगों ने मतलब पिक किया, आधे लोग लेके जा रहे हैं, पर मैं फिलहाल के लिए नहीं ले रहा हूँ। बाकी यहाँ पे और कोई इनकी बात करें तो अरोरा दोस्तों एक ठीक ठाक ऑप्शन है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा लेते हैं, जी एल की टीम में ट्राई कर सकते हो। हालांकि अगर ये ओपनिंग करते हैं, क्योंकि ये ओपनिंग भी कर लेते हैं, अगर ये ओपनिंग करते हैं तो उस केस में हम लोग स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे मैं इनका पहले बैटिंग ऑर्डर देखूंगा, उसके हिसाब से पिक करेंगे, मैंने फिलहाल के लिए नहीं लिया है। बाकी यहाँ पे लॉरेंस, ये लोग उतने अच्छे यहाँ पे कोई है नहीं, तो यहाँ पे दोस्तों फिलहाल के लिए मुझे यही दो बेस्ट लगे, मैंने इनको ही लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने यहाँ पे सात ऑलराउंडर्स लिया है। यहाँ पे मैंने एम अली को लिया है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे मैंने एम अली को लिया है, ओपनिंग देंगे, दो ओवर देंगे, कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन है, मैंने यहाँ पे इनको लिया है। सुकुमारान आपको वन डाउन बल्लेबाजी देंगे, प्लस दो ओवर के आसपास ये भी बॉलिंग डालने वाले हैं, इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू अहमद दो ओवर देते हैं, अच्छी बल्लेबाजी भी करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो भी आपको ओपनिंग पर देखेंगे दो ओवर ये भी डालते हैं। सोमान भी अपने टीम के मेन ऑलराउंडर हैं, तो इन पांच को मैंने यहाँ पे लिया है। एस अफरीदी अगर इनमें से कोई खेलता है तो आप लोग जी एल में रोटेट कर सकते हो। बाकी हमें मैंने पी वी प्रसाद को लिया है, टू डाउन बल्लेबाजी देते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी डालते हैं, तो मैंने इनको भी पिक किया है। डब्ल्यू अब्बास अपने टीम के मेन बॉलर है, दो ओवर कन्फर्म देते हैं, इनको भी मैंने लिया है। बाकी यहाँ पे कोई खास है नहीं। जी कृष्णा दोस्तों अगर खेल जाते हैं तो ओवरऑल इनका ठीक ठाक है, तो इनको आप लोग जी एल की टीम में ट्राई कर सकते हो। हालांकि खेलते हैं तो टी टेन में पहली बार खेलेंगे, पर ओवरऑल जो इन्होंने मैचेस खेले उसमें ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा है, तो खेलते हैं जी एल में ट्राई करना। बाकी यहाँ पे एन कुशल का भी यहाँ पे ठीक ठाक है, सज्जू का यहाँ पे उतना अच्छा नहीं है, तो कुशल अगर दोस्तों खेल जाते हैं तो कुशल और यहाँ पे कृष्णा, इन लोगों को आप लोग जी एल की टीम में जरूर रोटेट कर लेना। तो फिलहाल मैंने यहाँ पे इन सात ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में पिक किया है। अब यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एफ रहमान को लिया है, जो कि थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी करते हैं और दो ओवर लगभग डालने वाले हैं, तो मैंने यहाँ पे इनको पिक किया है। बाकी यहाँ पे इनके अलावा भी आपके पास और भी यहाँ पे ऑप्शन है, जे मठई है, लोग लेके जा रहे हैं, पर ओवरऑल एक ठीक ठाक प्लेयर है, आप लोग यहाँ पे इनको जी एल की टीम में ट्राई कर सकते हो। तो खेल जाते दोस्तों तो उन्होंने छब्बीस टी टेन के मैच खेले हैं, जिसमें तीस ओवर की बॉलिंग कराई है और बीस विकेट। तो खेलते हैं तो आप लोग ट्राई इनको स्मॉल लीग में भी कर सकते हो, हालांकि ओवर कट जाते हैं इस वजह से स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की रहते हैं, पर जी एल की टीम में जरूर ट्राई कर लेना। मोहन यहाँ पे उतने अच्छे नहीं हैं। बाकी यहाँ पे नीचे बात करें एस खान भी यहाँ पे उतने अच्छे मेरे हिसाब से नहीं रहेंगे। बाकी यहाँ पे कोई उतना मुझे खास यहाँ पे दिख नहीं रहा है, तो फिलहाल मैं दोस्तों यहाँ पे अपनी टीम में एफ रहमान को ही ले पाया हूँ। बाकी तो फिलहाल जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब अगर दोस्तों इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो यहाँ पे दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी की हम लोग यहाँ पे पहले थोड़ी और बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अपनी कैप कप्तानी मोइन अली को दिया है, वी सी मैंने यहाँ पे सुकुमारान को किया है, वन डाउन बल्लेबाजी देते हैं प्लस दो ओवर देते हैं, तो सी वी सी मैंने इनको किया है। अब इनके अलावा जो आपके पास अदर ऑप्शन रहेंगे उनके बारे में बात करें तो यहाँ पर दोस्तों जेड खान एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे और यहाँ पे डब्ल्यू अहमद, तो ये चार player best option C V C के रहने वाले हैं। आप लोग इनमें से भी किसी के साथ जा सकते हो। फिलहाल मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो टेलीग्राम पे आपको बता ही दूंगा, तो टेलीग्राम से आप लोग जरूर जुड़ जाना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।